हाय स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि En Dash क्या होता है और उसके कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं। En Dash मे बी आप फर्स्ट टाइम सुन रहे हो। सी डैशेस तीन तरीके के होते हैं। एक होता है एम डैश, एक होता है En Dash और एक होता है हाइफन। हाइफन तो आप सभी जानते होंगे मोस्टली, उस पर भी अलग वीडियो मैं बनाऊंगा उसके यूजेज पर, एम डैश पर भी बनाऊंगा, लेकिन ये वीडियो है En Dash. स्पेलिंग क्या है? E N En Dash. मैंने YouTube पर देखा कि इस टॉपिक पर हिंदी में मुझे एज सच कोई वीडियो दिखी नहीं। I think एक थी, वो भी अनअकैडमी की, तो मैंने सोचा मैं इस पर बना देता हूँ क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है मोस्ट ऑफ द पीपल जानते नहीं है क्या है, और जानते हैं तो properly यूज़ नहीं कर पाते। तो आज मेरा ये गोल रहेगा कि अपनी वीडियो के थ्रू मैं आपको समझा दूं कि En Dash कैसे यूज़ होता है। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, En Dash एक मिड साइज डैश है। इसका साइज एम डैश से छोटा होता है लेकिन हाइफन से बड़ा होता है। सबसे बड़ा डैश होता है एम डैश, उससे छोटा होता है En Dash और सबसे छोटा होता है हाइफन। तो ये बीच वाला डैश है, ये मंझला डैश है, ये बीच में आता है। किस लिए यूज़ करते हैं इसको? इसके मेन मेजर तीन यूजेज होते हैं इंग्लिश में। मोस्टली इसे हम नंबर और डेट की रेंज दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका एक यूजेज ये भी है कि जो कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स होते हैं, ठीक है, कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स के अंदर हमें क्लैरिटी दिखानी हो कि जब जब हम कॉम्प्लेक्स बना रहे हों कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स जिसमें बहुत you know लंबा एक कॉम्पाउंड बन गया है, तो उसमें क्लैरिटी दिखाने के लिए, उसको क्लियर करने के लिए, वो भी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, इस डैश का नाम En Dash ही क्यों पड़ा? अब नाम में इसके एन आ रहा है, ई एन एन। इसका मतलब क्या है कि जो इसकी चौड़ाई है, इसकी विड्थ जो है चौड़ाई, वो एक लेटर एन जितनी चौड़ी है। अगर आप इंग्लिश में जैसे एम एस वर्ड में टाइप करते हो एन, तो जितना चौड़ा वो लेटर एन है ना, उतना ही चौड़ा, एग्जैक्टली चौड़ा ये डैश होता है। इसलिए इस डैश का नाम पड़ गया En Dash. इसका फर्स्ट यूजेज होता है नंबर और डेट की रेंजेस के साथ। साइंटिफिक और मैथमेटिकल राइटिंग में बहुत इसका एक इंपॉर्टेंट यूज़ है, क्योंकि हमें जो वर्ड है इंग्लिश का टू, जो होता है ना यहाँ से लेके यहाँ तक, दिस टू दिस, वो हम डैश की फॉर्म में इसी डैश के इस्तेमाल से दिखाते हैं। जैसे आपको लिखनी है टाइम, डेट, पेज नंबर, ठीक है, तो उसमें आप En Dash लगाओगे। देखो कैसे, आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा मेरा एक एग्जाम्पल। मेरा एग्जाम्पल है, our part time employees work twenty to thirty hours per week. अब आपको इस फोटो में दिख रहा होगा सामने स्क्रीन पर कि ट्वेंटी और थर्टी के बीच में मैंने डैश लगाया। अब ये हाइफन जितना छोटा तो नहीं है, ये तो आपको झटके से पता चल गया होगा, हाइफन तो बहुत छोटा होता है ना। This is not a hyphen, this is an En dash, E N N डैश। इसकी चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा है, राइट? ये I am sure आपने अगर आप में से कोई नॉवेल्स पढ़ता है या आप में से कोई रीडिंग बहुत करता है तो आपने ये ये ज़रूर देखा होगा, लेकिन कभी नोटिस नहीं किया। आप इसको या तो हाइफन समझ के इग्नोर कर देते थे या आपने इस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया। लेकिन आज से आपका गोल है कि आपने हमेशा ध्यान देना है और सही डैश को सही जगह यूज़ करना है। तो इस सेंटेंस का क्या मतलब है? हमारे पार्ट टाइम एम्प्लॉयज़ काम करते हैं 20 से 30 घंटे एक हफ्ते में, यानी 20 से 30, ओके, 20 टू 30। इसे इंग्लिश में एक और चीज़ कह सकते हैं, 20 थ्रू 30, टू थर्टी भी कह सकते हो, 20 से लेके 30, या फिर 20 थ्रू 30, 20 से लेके 30 तक। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। By Monday you should have read pages 79 through 113, यानी मंडे आते आते आपको पढ़ लेने होंगे 79 से 113 तक जितने पेजेस हैं सब आपको ये पढ़ लेने चाहिए, आप पढ़ चुके होने चाहिए तब तक, और आपने पढ़ लिए होंगे भी। इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेंबर, अगर सेंटेंस में इंग्लिश का वर्ड आ रहा है F R O M from, तो आप फ्रॉम के साथ कभी भी ये डैश नहीं लगा सकते। आपने एग्जाम्पल में देखा होगा क्या कहीं भी फ्रॉम लिखा था कि फ्रॉम पेज 79 टू 113? नहीं, फ्रॉम नहीं था। This means अगर फ्रॉम आ गया, जैसे कि आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, फ्रॉम आ गया तो आप डैश नहीं लगा सकते, क्योंकि डैश फ्रॉम को रिप्लेस करने के लिए आया है। डैश इसलिए है ताकि आप फ्रॉम और टू ना लिखो, बिटवीन ना लिखो, उन सब इंग्लिश वर्ड्स को हटाने के लिए ही ये डैश है। तो हम उन्हें लिखने लिखेंगे हम क्यों? अगर हमने लिख दिया तो रिडंडेंसी हो जाएगी, एक ही चीज़ दो दो बार लिखी जाएंगी। गेटिंग my point? तो जब भी आए आपने नहीं लिखना। जैसे कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, Nelson Mandela was president of South Africa from 1994 to 1999। अब मैंने फ्रॉम भी लगाया और En Dash भी, एब्सोल्युटली इनकरेक्ट। अब करेक्ट एग्जाम्पल पढ़ते हैं। Nelson Mandela was president of South Africa from 1994 to 1999। यहाँ पे मैंने फ्रॉम के साथ टी ओ टू लगाया जो कि करेक्ट है, लेकिन मैं फ्रॉम के साथ डैश नहीं लगा सकता। या तो डैश लगाओ या फ्रॉम और टू लगाओ। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। John eats between 60 to 75 donuts per month. अब यहाँ मैंने बिटवीन भी लगा दिया, यहाँ मैंने 60 75 के बीच में डैश भी लगा दिया, En Dash. गलत है, आप इंग्लिश वाले वर्ड्स बिटवीन टू इनके साथ डैश नहीं कर सकते। या तो बिटवीन और एंड लगाओ या फिर बिटवीन लगाओ ही मत, सिर्फ डैश लगाओ। तो करेक्ट सेंटेंस क्या होगा? John eats between 60 and 75 donuts per month. यहाँ मैंने बिटवीन के साथ इंग्लिश वाला एंड लगाया, चलता है। बिटवीन के साथ मैं डैश नहीं लगा सकता, या तो डैश लगाओ, खाली डैश, बिटवीन छोड़ दो। अगर बिटवीन लगाने का इतना ही मन है तो डैश छोड़ दो, कोई एक चीज़ करो। ये इसका फर्स्ट यूजेज था।
En Dash का सेकेंड यूजेज आता है विथ स्कोर्स एंड डायरेक्शंस। अगर आप किसी you know football match का स्कोर बता रहे हो, किसी और मैच का स्कोर बता रहे हो, या आप किसी फ्लाइट के डायरेक्शंस दे रहे हो कि फ्लाइट कौन सी जगह से कौन सी जगह तक उड़ रही है, तो आप लगाओगे En Dash. या अगर कोई इलेक्शन का रिजल्ट आया वोटिंग का, दो कैंडिडेट्स में से आप उनका स्कोर बता रहे हो कि ये कितने से जीता है, तब भी आप En Dash ही लगाओगे। अब से आप सीख लो, क्योंकि इंडिया में मैंने देखा है, मेरी नज़र में तो किसी को इसके बारे में नहीं पता पर्सनली, ना ही मैंने इंटरनेट पे इतनी वीडियोस इस पे देखी हैं। इसका मतलब इंडिया में ये कॉन्सेप्ट नहीं पता, और मैं चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू ये पहली ऐसी वीडियो हो जो इंडिया में इसको पॉपुलर कर दे। मैं चाहता हूँ ये, तो आप इसको काइंडली शेयर कर सकते हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट सबको पता चले कि En Dash बला क्या चीज़ है। सो एग्जाम्पल देखते हैं। The Denver to London flight takes about nine hours. Denver और लंदन के बीच में मैंने लगा दिया En Dash. इसका क्या मतलब है? डेनवर से लेकर लंदन, डेनवर थ्रू लंदन। तो मैं वर्ड भी लिख सकता था डेनवर से लेकर लंदन, you know पूरा सेंटेंस, लेकिन मैंने डैश लगा दिया, विच इज़ करेक्ट. ऐसे यूज़ कर सकते हो। या फिर आपकी क्लास में अगर लड़के और लड़कियों में वोटिंग हो रही है कि स्पोर्ट्स पीरियड में कौन सा गेम खेलना है, लड़के कहते हैं क्रिकेट, लड़कियां कहें बास्केटबॉल, तो उसमें जो वोटिंग हुई है वो भी आप दिखा सकते हो। जैसे the boys voted twenty five to ten in favour of cricket, यानी 25 लड़कों ने 25 जो हैं उन्होंने क्रिकेट में वोटिंग करी और 10 लड़कियों ने बास्केटबॉल में, तो 25 टू 10 हो गया। ये भी आप एग्जाम्पल में देख सकते हो। यहाँ भी En Dash लगता है। अब इसका थर्ड यूजेज होता है कॉम्प्लेक्स कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स के साथ। अब कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स एक ऐसी चीज़ है जो ऑलरेडी इंडिया में बहुत गलत होता है। लाइक लोगों को, लोग मोस्टली गलत करते हैं क्योंकि लैक ऑफ अवेयरनेस स्कूल में तो ये ना के बराबर पढ़ाते हैं, पढ़ाते ही नहीं है। डैशेस तो भूल ही जाओ, मेरी नज़र में तो नहीं है कोई ऐसा स्कूल जो पढ़ाए। सो यही प्रॉब्लम है यहाँ पर, लेकिन किसी ना किसी को तो सीखना और सिखाना पड़ेगा, राइट? तो मैं चाहता हूँ कि आज आप समझ जाओ कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स में क्या इसका रोल है। सी, ये वीडियो कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स के ऊपर नहीं है तो मैं उसमें नहीं जाऊंगा कि वो क्या होते हैं। मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको ऑलरेडी कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स आते हैं, क्योंकि ये वीडियो में मैंने वो डाल दिए, बहुत लंबी हो जाएगी एंड ऑफ टॉपिक चली जाएगी। इसीलिए एग्जाम्पल देखते हैं। I plan on wearing my great grandfather's World War One era dress for my wedding. ये जस्ट एक एग्जाम्पल है कि मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं अपने पर दादाजी की वर्ल्ड वॉर वन एरा वाली ड्रेस अपनी वेडिंग में पहनूं। I plan on wearing my great grandfather's World War One era.
अब यहाँ पे वर्ल्ड वॉर वन तीन अलग अलग वर्ड्स हैं, मुझे तीनों में हाइफन लगाना चाहिए था, राइट? रॉन्ग। कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स के रूल देखूं तो हाइफन लगना था, लेकिन हाइफन कब लगता है? जब सिंगल वर्ड हो। अगर ये होता वॉर एरा, वॉर का एरा, तो मैं क्या करता, वॉर हाइफन एरा, लेकिन यहाँ तीन तीन वर्ड्स हैं, वर्ल्ड वॉर वन, तीनों में हाइफन लगा दूंगा, बिल्कुल गलत। मैं क्या करूंगा, वर्ल्ड और वॉर में हाइफन ना लगा के वन, जो वर्ल्ड वॉर वन है उसके एंड में हाइफन लगा दूं एरा के साथ, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप मेरी कॉम्पाउंड एडजेक्टिव्स की वीडियो देखना, जल्दी आएगी वो फ्यूचर में। तो ये ऐसे यूज़ होंगे। यहाँ पे हाइफन लगता अगर सिंगल वर्ड होता, जैसे कि वर्ल्ड एरा, I will या war era, I plan on wearing my war era dress, war के एरा वाली ड्रेस, उसमें हाइफन लगता है। लेकिन यहाँ पे तीन तीन वर्ड हैं, वर्ल्ड वॉर वन, तीनों में हाइफन नहीं लगा सकता क्योंकि सिंगल वर्ड होता तो हाइफन लग जाता, वॉर एरा। ये तीन तीन वर्ड्स हैं, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे जो लास्ट वर्ड है ना, वर्ल्ड वॉर वन, वन जो लास्ट वर्ड है वन, उसके बाद में मैंने En Dash लगाना है, जो हाइफन से थोड़ा लंबा है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो ये इसका आखिरी यूज़ था। ये थे इसके तीन major uses of the En Dash. अगर आपको कोई भी पॉइंट समझ नहीं आया, कोई प्रॉब्लम है, आप चाहते हो मैं किसी एक टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, तो प्लीज़ कमेंट्स में लिख देना। और चाहो तो मेरे इंस्टाग्राम को आप फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे आप मुझे डीएम कर सकते हो क्या टॉपिक है, एनीथिंग, कोई सजेशन हो। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे मैं एंड कर रहा हूँ। यही सब यूजेस थे En Dash के। I hope आपको इससे एटलीस्ट थोड़ा सा आइडिया लगा होगा कि En Dash है क्या, क्यों यूज़ करते हैं, और इंडिया में अनजान है, इसकी अनजानी जो है अनजानपन, ये हमें ख़त्म करना है। तो कोशिश करूँगा और होप करूँगा कि मेरे थ्रू इंडिया में ये टॉपिक फेमस हो जाए, राइट। और आप लोग भी अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों को बताना कि भाई En Dash होता क्या है थ्रू my video. सो आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए please take care and bye.